हेलो स्टूडेंट्स, ये आपका पार्ट एट वीडियो इस चैप्टर का। पार्ट एट वीडियो में आज का हमारा टॉपिक है मानक विचलन या प्रमाप विचलन, अंग्रेजी में कहते हैं स्टैंडर्ड डेविएशन। मानक विचलन जानने से पहले हमें विचरण विचरण मापांक को समझना होगा। विचरण मापांक को समझना होगा। इसे एक और नाम से हम लोग जानते हैं प्रसरण। प्रसरण क्या होता है इसको समझना होगा। अंग्रेजी में इसे कहते हैं वेरिएंस। वेरिएंस। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि विचरण मापांक यानी कि वेरिएंस क्या कहलाता है। ठीक है, तो हम लोग इसे ऐसे परिभाषित कर सकते हैं कि किसी किसी बंटन किसी बंटन के विभिन्न विभिन्न पदों विभिन्न पदों का उनके समांतर माध्य या माध्य भी लिख सकते हैं, समांतर माध्य से लिए गए समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों विचलनों के वर्गों विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य समांतर माध्य को उस बंटन उस बंटन का प्रसरण या विचरण मापांक कहते हैं। विचरण मापांक कहते हैं। विचरण मापांक कहते हैं। समझ गए? चलिए इसको हम लोग समझ लेते हैं ये होता क्या है। मैं मान लेता हूं, माना x one, x two, x three, ये कहां तक, एक्स एन तक, एक्स एन तक चर मान है जिनका जिनका समांतर माध्य जिनका समांतर माध्य जिनका समांतर माध्य x के ऊपर बार देते हैं है जिनका समांतर माध्य क्या है, x के ऊपर बार है। यानी कि ये आपके पास चर मान है और इनका समांतर माध्य हमारे के ऊपर x के ऊपर बार दिया गया है। ध्यान रखेंगे जो प्रसरण होता है उसे हम लोग छोटे सिग्मा के स्क्वायर से सूचित करते हैं। छोटा सिग्मा इसको पढ़ा जाता है, छोटे सिग्मा के स्क्वायर से सूचित करते हैं। यहाँ ध्यान रखेंगे, मैं यहाँ लिख सकता हूँ कि प्रसरण को प्रसरण को छोटा सिग्मा के स्क्वायर से सूचित किया जाता है, सूचित किया जाता है।
ठीक है। अब ये छोटा सिग्मा का स्क्वायर यानी प्रसरण किसके बराबर होता है, तो हम ऊपर परिभाषा में देख रहे हैं कि किसी बंटन के विभिन्न पदों, तो यहाँ विभिन्न पद x one x two x three कहाँ तक लिए हैं, एक्स एन तक लिए हैं, उनके समांतर माध्य, तो उनका समांतर माध्य हमने लिखा है यहाँ पर, से लिए गए विचलनों की। अच्छा, समांतर माध्य से अगर विचलन की बात करेंगे तो हमारा विचलन क्या होता है कि इस इसमें जो चर मान दिए गए होंगे, यानी कहने का मतलब जो पद दिए होंगे, प्रत्येक पद में से समांतर माध्य घटाने पे क्या प्राप्त होता है हमें, उसका विचलन प्राप्त होता है। यानी कि हम लोग एक्स वन में से एक्स के ऊपर बार यानी कि माध्य को घटा देंगे, एक्स वन में से माध्य को घटा देंगे तो ये क्या निकलेगा आपका, विचलन निकलेगा। उसी तरह से एक्स टू में से माध्य को घटा देंगे तो उसका विचलन निकलेगा। तो क्या कर रहा है, विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य को, अच्छा विचलनों के वर्गों, विचलनों के वर्गों, इसके जो विचलन हो रहे हैं उनके वर्गों, अच्छा तो विचलनों का वर्ग मैं यहाँ पे निकाल लेता हूं। विचलनों के वर्गों ये कहां तक चला गया है, एन तक गया है ना, एक्स एन माइनस का माध्य। तो देखिए विचलनों के वर्गों का समांतर माध्य, तो विचलन का वर्ग कर दिए और इसका समांतर माध्य कैसे निकलेगा, तो सबको जोड़कर उसकी संख्या से उसमें भाग देना होगा। तो टोटल एन है ना जी, चर मान कितने हैं, एन है, तो हम लोग एन से भाग कर देंगे। समझ गए। तो यहाँ करना क्या होगा कि अगर आपके पास x one x two x three x n तक आपके पास चर मान दिए होंगे तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले उसका माध्य निकालेंगे और उस माध्य को प्रत्येक पद में से प्रत्येक चर मान में से घटा लेंगे, तो वहां से हमारा क्या निकलेगा, विचलन निकलेगा। और उन विचलनों के वर्गों का समांतर माध्य यानी कि उन सभी विचलनों को जो वर्ग करके जोड़ देंगे और भाग कर देंगे उनकी संख्या से, तो हमारा क्या निकल जाएगा, प्रसरण निकल के आ जाएगा, यानी कि विचलन मापांक निकल के आ जाएगा। समझ गए विचलन मापांक कैसे निकालना है, कि आपके पास x one x two x three कहाँ तक एक्स एन तक चर मान हो और जिनका माध्य मान लेते हैं कि एक्स के ऊपर बार है, ठीक है। तो अगर माध्य नहीं दिया होगा तो हम लोग माध्य तो निकाल ही सकते ना, सबको जोड़ के उनकी संख्या से भाग दे देने से माध्य निकल जाता है। और माध्य निकाल कर क्या करना होगा, हमें क्या करना होगा, हर एक पद का विचलन निकालना होगा। तो विचलन निकालने के लिए प्रत्येक पद में से माध्य को घटाना होगा और उनके वर्गों का समांतर माध्य निकाल लेना होगा, वही आपका प्रसरण कहलाएगा। समझ गए, वेरिएंस कहलाएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से भी समझ सकते हैं। मान लेते हैं हमारे पास एक दो तीन चार पांच, ठीक है, ये आपके टोटल आपके पांच ये चर मान है। मुझे इसका क्या निकालना है, प्रसरण निकालना है। तो मैं क्या करूंगा, पहले इसका माध्य निकालूंगा, पहले इसका माध्य निकालूंगा। तो सबको जोड़ेंगे, एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पांच, और टोटल इनकी संख्या कितनी है, पांच है, तो पांच से भाग कर देंगे। तो देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ पे देखिए पांच चार नौ एक दस और दस बजे पंद्रह आ जाएगा जोड़ने पर, पंद्रह बचा पांच तीन आ जाएगा। माध्य कितना आ गया, तीन आ गया। अब क्या निकालना है, प्रसरण ना, तो देखिए प्रसरण किसके बराबर हो जाएगा, प्रसरण यानी छोटा सिग्मा का स्क्वायर किसके बराबर होगा, तो हम लोग क्या करेंगे, माध्य को प्रत्येक चर मान यानी प्रत्येक पद में से घटाएंगे और उसका वर्ग ले लेंगे। वन माइनस थ्री का वर्ग प्लस दो माइनस थ्री का वर्ग प्लस थ्री माइनस थ्री का वर्ग प्लस फोर माइनस थ्री का वर्ग प्लस फाइव माइनस थ्री का वर्ग। हमने क्या किया, हर एक पद का हर एक पद का क्या निकाला, विचलन निकाल लिया, ठीक है, और उनके वर्गों का समांतर माध्य हमें यहाँ निकालना है। टोटल कितने हैं, पांच है, तो पांच से भाग कर देंगे। तो देखिए ना, इनके वर्ग ले लिए हैं और प्लस में देकर और पांच से भाग कर दिए तो इसका माध्य निकल गया। इनके विचलनों के वर्गों का समांतर माध्य हमें निकालना होता है यहाँ। तो चलिए अब देखिए यहाँ पे घटाएंगे माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर प्लस चार, घटाएंगे माइनस एक, माइनस एक का स्क्वायर प्लस एक, जीरो, फिर आपका एक, फिर आपका चार और बटा में पाँच। तो देखिए ना क्या हो जाएगा, चार चार आठ और ये दो दस, दस बटा में पाँच, कट के कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा, यानी कि इसका प्रसरण कितना आ गया, दो आ गया। समझ गए। कभी कभी हम लोग जैसे अगर मान लीजिए छोटा सिग्मा का स्क्वायर ऐसे ना देना हो तो हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, वेरिएंस ऑफ किसका, तो जो हमारे पास चर मान दिए गए उन सभी का एक्स आई यहाँ दे देते हैं, variance of x x i जो भी हमें लिखना है वो हम लोग सिंबल इस तरह से भी दिखा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। तो छोटा सिग्मा का स्क्वायर लीजिए या वेरिएंस ऑफ एक्स ऐसे भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं। चलिए अब हम लोग बात करते हैं कि मानक विचलन क्या होता है। मानक विचलन या प्रमाप विचलन यानी स्टैंडर्ड डेविएशन होता क्या है। तो देखिए हम लोग इसे दो तरीके से परिभाषित कर सकते हैं। देखिए कैसे, एक तो मैं बड़ा परिभाषा लिख देता हूँ, एक बहुत ही सिंपल तरीके से भी आपको बताऊंगा। यहाँ पे लिख सकते हैं कि किसी किसी बंटन के विभिन्न, जो अभी हमने देखा था ना जी प्रसरण, उसी की तरह यह भी परिभाषा लिख रहा हूं, विभिन्न विभिन्न पदों का उनके समांतर समांतर माध्य से उनके समांतर माध्य से लिए गए लिए गए विचलनों, अच्छा समांतर माध्य से लिए गए विचलनों विचलनों यानी कि समांतर माध्य को घटाना होगा किससे, जो पद होंगे प्रत्येक पद से, तो वहां से समांतर माध्य से लिया गया वह क्या कहलाता है, विचलन कहलाता है। समझ रहे हैं ना बात को। तो समांतर माध्य को घटाना होगा किसमें से, प्रत्येक पद में से। अभी देखे थे ना हम लोग प्रसरण में भी यही मैं परिभाषा लिख रहा था इसी तरह का। तो यहाँ लिखे हैं किसी बंटन के विभिन्न पदों का उनके समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य के धनात्मक वर्गमूल को वर्गमूल को उस बंटन उस बंटन का मानक विचलन कहते हैं, मानक विचलन कहते हैं, मानक विचलन कहते हैं। ठीक है, चलिए तो मानक विचलन को ना हम लोग संक्षेप में ऐसे लिख देते हैं, एस कैपिटल एस और डॉट कैपिटल डी। तो लिख सकते हैं कि मानक विचलन को विचलन को संक्षेप में स्टैंडर्ड डेविएशन ऐसे लिखेंगे, लिखा जाता है लिखा जाता है तथा इसे छोटा सिग्मा से सूचित किया जाता है, सूचित किया जाता है। देखिए छोटा सिग्मा का स्क्वायर होगा तो आपका प्रसरण कहलाएगा, समझ गए ना। और अगर सिर्फ छोटा सिग्मा देते हैं तो उसे हम लोग मानक विचलन यानी स्टैंडर्ड डेविएशन कहेंगे। दोनों में फर्क है। छोटा सिग्मा का स्क्वायर का मतलब प्रसरण जो अभी मैंने बताया था, और सिर्फ अगर आप छोटा सिग्मा दे देते हैं तो वो क्या कहलाएगा, मानक विचलन कहलाएगा। आप देखिए परिभाषा में थोड़ा सा ही चेंज है, प्रसरण और इसमें थोड़ा सा ही अंतर है। हम लोग यहाँ पे क्या देख रहे हैं, ये भी परिभाषा उसी तरह है, किसी बंटन के विभिन्न पदों का उसके समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य के, उसमें क्या था, धनात्मक वर्गमूल बस नहीं था। समांतर माध्य को उस बंटन का क्या कहते थे, प्रसरण कहते थे, लेकिन उन्हीं समांतर माध्य के धनात्मक वर्गमूल को हम लोग यहाँ पे क्या कहेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन यानी कि मानक विचलन कहेंगे। तो हम लोग परिभाषा में ऐसे भी लिख सकते हैं कि प्रसरण का प्रसरण का धनात्मक वर्गमूल धनात्मक वर्गमूल मानक विचलन कहलाता है, मानक विचलन कहलाता है। सिंपल है, ये भी आपकी परिभाषा हो सकती है, कोई दिक्कत नहीं है, समझ गए ना। मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल से आपको ये समझाने की कोशिश करता हूँ। मैं यहाँ मान लेता हूं, माना x one, x two, x three कहां तक, एक्स एन कुल एन चर मान है, या ऐसे भी दिख रहा है कि एन चर मान है, जिसका समांतर माध्य समांतर माध्य एक्स के ऊपर बार है, ठीक है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन को स्टैंडर्ड डेविएशन ऐसे लिखिए या सिर्फ छोटा सिग्मा दे दीजिए, या किसके बराबर होगा, तो कह रहा है किसी बंटन के विभिन्न पदों का उनके समांतर माध्य से लिए गए विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य। अच्छा, तो हमारे पास ये आपके पास पद है, चरमान है और इनका माध्य यहाँ है, तो माध्य को प्रत्येक पद में से घटाएंगे तो क्या निकलेगा, उसका विचलन निकलेगा। तो एक्स वन माइनस विचलन का वर्ग कह रहा ना जी, एक्स टू माइनस विचलन, एक्स टू माइनस माध्य का वर्ग, सॉरी एक्स वन माइनस माध्य का वर्ग, एक्स टू माइनस माध्य का वर्ग, एक्स थ्री माइनस माध्य का वर्ग, कहां तक चला जाएगा ये, एक्स एन माइनस माध्य का वर्ग, और इन सभी विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य, तो इन सबको जोड़कर मुझे क्या करना होगा, इसकी संख्या से भाग कर देना होगा, और इसी का धनात्मक वर्गमूल क्या कहलाता है, हमारा मानक विचलन यानी कि स्टैंडर्ड डेविएशन कहलाता है। तो यहां से एक और बात क्लियर हो जाती है कि हम लिख सकते हैं कि स्टैंडर्ड डेविएशन या फिर जो आपका स्टैंडर्ड डेविएशन ऐसे शुरू करिए या सिर्फ छोटा सिग्मा लिख दीजिए, या किसके बराबर होता है, तो वेरिएंस के वर्गमूल के, वेरिएंस के वर्गमूल के, यानी कि जो प्रसरण प्राप्त होता है ना, प्रसरण जो हमें प्राप्त होगा उसी का सिर्फ वर्गमूल निकाल दो तो आपका क्या निकल जाएगा, स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड डेविएशन निकल जाएगा। तो देखो ना, ये अंदर वाला रूट अगर हटा दिया जाए तो ये जो सूत्र हमें प्राप्त हो रहा है, अभी हमने प्रसरण के लिए देखा था ना जी, तो बस प्रसरण का वर्गमूल निकाल देने से हमें स्टैंडर्ड डेविएशन यानी कि मानक विचलन प्राप्त हो जाता है। क्लियर है, समझ गया, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ही सिंपल है। आप इसको एक एग्जाम्पल से भी देख सकते हो। मान लीजिए हमारे पास one two three four five ये चार मान है, तो मुझे इसका निकालना है, वेरिएंस भी निकालना है और स्टैंडर्ड डेविएशन। तो वेरिएंस निकाल कर अभी मैंने दिखाया था आपको थोड़ा देर पहले, तो पहले माध्य निकालोगे ना, सबको जोड़ दोगे और उनकी संख्या से उससे भाग कर दोगे, पंद्रह बट्टा में पांच कट जाएगा तीन बार में, तो माध्य तीन आ गया। अब इसके बाद अगर मैं कहता हूं कि यहाँ पे आपको प्रसरण भी निकालना है, प्रसरण भी निकालना है, तो वह क्या होगा, वन माइनस थ्री का स्क्वायर, देख रहे हैं ना, प्रत्येक चर मान में से क्या करेंगे, माध्य को घटा के उनका वर्ग करेंगे, तो ये आपका विचलन निकलेगा। विचलन का वर्ग कर रहे हैं हम लोग, थ्री माइनस थ्री का वर्ग, फोर माइनस थ्री का वर्ग प्लस फाइव माइनस थ्री का वर्ग और बटा में पाँच। तो यहाँ हो जाएगा घटेगा माइनस दो, दो का स्क्वायर चार, एक जीरो एक चार बटा में पाँच, चार दो आठ दो दस, दस बटा में पाँच, कट के कितना आ गया दो। तो दो यहाँ पे प्रसरण आया। लेकिन यही कह दे कि इसका स्टैंडर्ड डेविएशन बताइए, तो स्टैंडर्ड डेविएशन क्या होता है, प्रसरण का ही, वेरिएंस का ही रूट होता है, यानी कि root under two, one point four one. समझ गए ना। तो सिंपल है, आपने सीख लिया कैसे निकालना है प्रसरण और मानक विचलन, कोई दिक्कत नहीं होगी, अब आप आसानी से निकाल सकते हैं। ठीक है, तो ये तो रहा कि जब आपका आंकड़ा जो है ना इसी तरह से रॉ डाटा दिया हो, है ना, जब आंकड़ा जो है बारंबारता वित, वितरण के रूप में ना हो उसके लिए है, है ना, रॉ डाटा सिर्फ दिया है उसके लिए मैंने आप फॉर्मूला बताया। मैं यहाँ पर जब वर्ग अंतराल के रूप में दिया हो तब कैसे होगा, है ना, जब बारंबारता बंटन के रूप में आपके पास आंकड़ा दिया हो तब कैसे होगा, जब आपका आंकड़ा बारंबारता वर्ग अंतराल के रूप में दिया होगा तब क्या होगा। तो उसके लिए भी हम लोग यहाँ पे अभी बात करेंगे कि क्या क्या निकालना है। तो स्टैंडर्ड डेविएशन भी सीखेंगे और प्रसरण भी निकालना सीखेंगे। चलिए और भी कुछ अन्य परिभाषाएं हैं उनको देख लेते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले आप बात करते हैं मानक विचलन गुणांक की। मानक विचलन का गुणांक, ठीक है, या मानक विचलन गुणांक भी कह सकते हैं। अंग्रेजी में क्या कहेंगे, कोएफिशिएंट ऑफ कोएफिशिएंट ऑफ या coefficient of standard standard deviation, standard deviation. चलिए तो हम लोग इसे ऐसे परिभाषित कर सकते हैं कि किसी किसी बंटन के मानक विचलन मानक विचलन तथा समांतर माध्य के समांतर माध्य के अनुपात को अनुपात को उस बंटन का मानक विचलन का गुणांक कहते हैं, मानक विचलन का गुणांक कहते हैं। हम लोग लिख सकते हैं मानक विचलन का जो गुणांक होगा, किसके बराबर होगा? तो देख रहे हैं क्या कर रहे हैं, किसी बंटन का मानक विचलन, मानक विचलन को किससे सूचित करते हैं? छोटा सिग्मा से, ठीक है जी। और समांतर माध्य को कैसे? एक्स के ऊपर बार दे देंगे। तो देख रहे हैं कि मानक विचलन और समांतर माध्य, इन दोनों के अनुपात को ही क्या कहते हैं? उस बंटन का विचलन गुणांक कहते हैं। यानी कि आपको करना क्या होगा, विचलन का गुणांक निकालने के लिए, मानक विचलन का गुणांक निकालने के लिए क्या करना होगा? तो मानक विचलन निकालना होगा और उसे समांतर माध्य से भाग कर देंगे तो हमारा क्या निकल जाएगा? मानक विचलन का गुणांक प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसे। चलिए आगे बात बात करते हैं हम लोग अगले परिभाषा की ओर बढ़ते हैं। हम लोग बात करते हैं विचरण गुणांक क्या होता है। विचरण गुणांक, विचरण गुणांक अंग्रेजी में कहते हैं coefficient, coefficient of variation, variation. चलिए तो अब हम लोग इसे भी परिभाषित कर सकते हैं इस प्रकार से, कह सकते हैं कि यदि किसी बंटन का समांतर माध्य x के ऊपर बार तथा मानक विचलन, मानक विचलन सिग्मा हो, छोटा सिग्मा हो, ठीक है, तो विचरण गुणांक, विचरण गुणांक क्या होता है? तो मानक विचलन गुणांक में जब सौ से गुना कर देंगे ना तो विचरण गुणांक बन जाता है। यानी कि हम लोग लिख सकते हैं छोटा सिग्मा यानी मानक विचलन बटा में माध्य गुना सौ। इसी में जब हंड्रेड से गुना हो जाएगा ना तो वह विचरण गुणांक कहलाएगा। समझ गए ना? यानी कि मानक विचलन बटा में समांतर माध्य और गुना में सौ क्या कहलाता है? विचरण गुणांक कहलाता है। समझ गए? चलिए अब हम लोग बात करते हैं माध्य, माध्य वर्ग विचलन की। माध्य वर्ग विचलन क्या कहलाता है? अंग्रेजी में से क्या कहेंगे? मीन स्क्वायर स्क्वायर डेविएशन, माध्य वर्ग विचलन क्या होता है? चलिए इसको भी हम लोग यहाँ पे परिभाषित कर देते हैं। लिख सकते हैं कि किसी बंटन के पदों, किसी बंटन के पदों का किसी कल्पित माध्य, कल्पित माध्य ए से विचलनों, विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य, समांतर माध्य को समांतर माध्य को उस बंटन का ए से माध्य वर्ग विचलन कहते हैं, माध्य वर्ग विचलन कहते हैं, माध्य वर्ग विचलन कहते हैं। ठीक है, जैसे मान लीजिए x one, x two, x three, x n कुल n चर मान है। मान लेते हैं मान लेते हैं इसका कि ये हमारे पास जो बंटन दिया है, बंटन का कल्पित माध्य, कल्पित माध्य जो है, कल्पित माध्य कल्पित माध्य ए मान लेते हैं। कल्पित माध्य मतलब होता है एज्यूम्ड मीन, मतलब हम लोग क्या मानेंगे इसमें, ये जो आपके पास चर मान दिए गए इसमें का कोई बीच का एक कोई मान मान लेंगे, कोई बीच का मान लेंगे, वो x three, x four, x five कुछ भी हो सकता है, बीच का कोई मान मान लेंगे। और क्या करेंगे, तो आपको ऊपर देख रहे हैं परिभाषा में कि किसी कल्पित माध्य ए से विचलनों के वर्गों के समांतर माध्य को, समझ गए ना, यानी कि हमें क्या करना होगा, जैसे अभी आप प्रसरण निकालने के लिए काम कर रहे थे ना जी, प्रसरण निकालने के लिए वही काम यहां भी करेंगे, यहां भी करेंगे। क्या करेंगे, बस वहां जो माध्य ले रहे थे यहाँ पे कल्पित माध्य लेंगे। वहां पे क्या करेंगे, एक्स वन माइनस ए का वर्ग plus x two minus a का वर्ग plus x three minus a का वर्ग, ऐसे करके कहा था एक्स एन माइनस ए के वर्ग तक। और इसका हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे प्लस दे दिए और बट्टा में क्या कर देंगे, उनकी संख्या से भाग कर देंगे। तो यह जो निकला है यह भी आपका एक प्रकार का प्रसरण ही है, प्रसरण ही है ना जी। लेकिन हम लोग यहाँ क्या किए हैं, कल्पित माध्य अज्यूम्ड मीन लिए हैं, तो इसलिए यह आपका क्या कहलाएगा, माध्य वर्ग विचलन कहलाएगा। यह आपका क्या है, माध्य वर्ग विचलन। यानी करना क्या होगा कि आपके पास जितने भी कुल चर मान होंगे उसमें से कोई बीच वाला मान को हम लोग उसका माध्य मान लेंगे और उसमें उसको क्या करेंगे, हर एक चर मान में से घटाकर उनके वर्ग वर्गों का समांतर माध्य जो आएगा वही आपका क्या कहलाएगा, माध्य माध्य वर्ग विचलन, माध्य वर्ग विचलन कहलाएगा। समझ गए, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए एक और परिभाषा है, एक और है, उसको भी देख लेते हैं। मूल माध्य वर्ग विचलन क्या होता है, अंग्रेजी में से क्या कहेंगे, root mean square deviation, चलिए अब इसको देख लेते हैं यह क्या होता है। तो लिख सकते हैं यहाँ पर ये किसी बंटन के वर्ग माध्य वर्ग सॉरी किसी बंटन के माध्य वर्ग विचलन के वर्गमूल को वर्गमूल को मूल माध्य वर्ग विचलन कहते हैं। यानी कहने का मतलब कि जो हमारा माध्य वर्ग विचलन जो है ना, उसी का वर्गमूल जो निकाल लेंगे ना, वही आपका मूल माध्य वर्ग विचलन कहलाएगा। यानी कि हम लोग क्या करेंगे, इसी का स्टैंडर्ड डेविएशन, एक्चुअल में एक प्रकार का वेरिएंस है, और इसी का जब स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल देंगे तो वही आपका मूल माध्य वर्ग विचलन हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं, मान लीजिए इसी का हमें लिखना होगा मूल माध्य वर्ग विचलन, तो हम लोग क्या करेंगे, इसी को रूट में दे देंगे, ठीक है। तो जबकि ये आपका एक प्रकार का प्रसरण है तो इसे हम लोग छोटा सिग्मा के स्क्वायर से सूचित कर सकते हैं और इसे सिर्फ छोटा सिग्मा से सूचित कर सकते हैं ना, और इसी का रूट निकाल देंगे, एक्स वन माइनस ए का square plus x two minus a का स्क्वायर, इसी का वर्गमूल निकाल देंगे तो हमारा मूल माध्य वर्ग विचलन आ जाएगा। ये कहाँ तक चला गया है, एक्स एन माइनस ए के वर्ग और बटा में एन। तो हम लोग ऊपर जो चाहें ऐसे भी कर सकते हैं कि नहीं, इस एन को वन बाई एन ऐसे कर देते हैं, बटा में है ना जी, और इसे हम लोग लिख सकते हैं sigma i equal to one to n x i minus a का होल स्क्वायर। देख लो वन रखेंगे तो ये आ जाएगा, दो रखेंगे तो ये आएगा, तीन चार कहाँ तक, एन तक रखना है और सिग्मा उसके सम को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो ऐसे भी इसे हम लोग दर्शा सकते हैं। तो ये तो आपका जब अवर्गीकृत बारंबारता बंटन के रूप में जब नहीं हो तब इस तरह से हम लोग बनाएंगे, ठीक है। अगर मान लीजिए आपके पास जो डाटा दिया हो जो बारंबारता बंटन के रूप में हो, है ना, बारंबारता वितरण के रूप में दिया हो, यानी कहने का मतलब कि यदि x one x two x three कहाँ तक दिए हैं, एक्स एन चर मानों की बारंबारताएं बारंबारताएं क्रमशः क्रमशः F one F two F three कहाँ तक हो, एफ एन हो, तथा ए कल्पित माध्य हो, ए क्या हो, कल्पित माध्य हो, तब इस कंडीशन में माध्य वर्ग विचलन कैसे निकालेंगे? माध्य वर्ग विचलन कैसे निकालेंगे? तो हो जाएगा, उसके लिए फॉर्मूला आ जाएगा इसी के अकॉर्डिंग। माध्य वर्ग विचलन में ये रूट नहीं रहता है ना, करेंगे one by n sigma I equal to one to n क्या हो जाएगा, एक्स आई माइनस ए का होल स्क्वायर और इनटू में आपका एफ आई आ जाएगा, यही ना किया जाता है। और अगर मान लो मूल माध्य वर्ग विचलन निकालना हो तो, मूल माध्य वर्ग विचलन निकालना हो तो इसी को रूट में कर देंगे, one by n sigma I equal to one to n x I minus a का होल स्क्वायर इंटू में एफ आई। समझ में आया? कोई दिक्कत नहीं है इसमें। चलिए तो इस वीडियो को यही एंड करते हैं, अगले वीडियो में आगे के फॉर्मूले को देखेंगे। आपको हमारे तीन चैनलों को सब्सक्राइब करना होगा। पहला है path finder classes Chhapra, path finder classes Chhapra. दूसरा है भारती भवन रविकांत सर, भारती भवन रविकांत सर, रविकांत सर। और तीसरा चैनल है रविकांत सर के नाम से। तीनों चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे और इससे रिलेटेड वीडियो के लिए सीधे डिस्क्रिप्शन में जाएंगे और इससे संबंधित नोट्स के लिए गूगल पे जाके सर्च करेंगे W W W dot Ravikant sir dot in, Ravikant sir dot in और यहाँ पर जाकर आप सभी क्लासेस के नोट्स और उनके पी डी एफ को डाउनलोड कर सकते हैं और पढ़ भी सकते हैं।